तो देखे आवेद खनन पर हर्याना में E.D. का एक्शन जारी है तरहां दिल्ली NCR और हर्याना में कई जुगाहों पर E.D. की रेड हुई है हर्याना में करीब 20 जुगाहों पर E.D. का एक्शन देखने को मिला है सोनिपत यमनानगर में एडी की चापे मारी से हड़कम पमच कया है कॉंग्रिस विधायक सुरेंद पवार के ठिकानों पर जांच हो रही है आइनलजी के पूर्व विधायक दिलबाग सिंग के घर भी शापा पड़ा है कई अन्य लोगों के घरों में भी एडी की परताल जारी है अवैत खनन से जुड़े मामलों में एडी की ये बड़ी कारवाई जो है वो मानी जारी है अवैत खनन से जुड़े जो भी मामले है उन पर एडी ने ये एक्शन लिया है और सक्ती से यहाँ पर कदम उठाती हुई, ED जो है वो नजर आई है, दिल्ली NCR और हर्याना में कई जगाहों पर ED ने रेड की है, हर्याना की अगर बात करी तो करीब 20 जगा ऐसी है जहाँ पर ED ने छापा मारा है, ED का एक्शन सामने आया है, 20 जगाहों में सोनिपत यमना कॉंग्रेस विधायक सुरेंद्र पवार के ठिकानों पर जाच कर रही है, ED, INLG के पूर्व विधायक हैं दिलबात सिंग, उनके घर पर भी छापा पड़ा है, कई अन्य लोग हैं जिनके घरों में ED परताल कर रही है, और देखिए ये जो सारी जाच हो रही है, वो खनन से जुड़े मामलों में एक्शन लिया गया है, जहां कॉंग्रेस के विधायक सुरेंद्र पवार, तो INLG के पूर्व विधायक दिलबात सिंग के घर पर भी हो रही है, ED की छापे मारी, ये बड़ी दबिज जो है ED ने दी है, क्योंकि हर्याना के करीब 20 जगा ऐसी है ऐसे 20 ठिकाने जुन पर ये ED की जो चापे मारी है, जो एक्शन है, वो जारी है, तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रही है, जब अवैद खनन के खलाफ ED ने हला बोल दिया है, ED यहाँ पर एक्शन में नजर आ रही है, और अवैद खनन से जुड़े मामलों पर रे ED ने रेड की है, अब क्या कुछ निकल कर सामने आता है, और क्या तस्वीरे रहती है चापे मारी के बाद की, इस रेड के बाद की देखने वाली बात होगी, फिलाल जो बड़ी बात सामने आ रही है, वो ये है कि एक कॉंग्रिस के विधायक सुरेंदर पवार, तो आई एन और देखिए इस खबर पर जादा जानकारी देने के लिए मेरे साथ मेरे सहियोगी जुड़ गए हैं, दिली से मेरे साथ रवी काली रमन जुड़े हैं, लाशपत मेरे साथ सोनीपत से जुड़ गए हैं, तो वही हमना रगर से हरीश कोहली भी मेरे साथ जुड़ गए हैं, सबसे पहले मैं रवी काली रमन का रुक करूंगी जो कि दिल्ली से जुड़े हैं रवी देखिए दिल्ली NCR में और हर्याना में ED ये बड़े एक्शन में नजर आई है अभी फिलहाल क्या कुछ रानकारी है कितने चिटाने ऐसे जहाँ पर ये रेड जो है ये छापे मारी जो है ED की जारी है बिल्कु शिश्टी अगर बात की जाये तो EDA की लगातार चापे बार कारवाई जो है वो जारी है यबननगर की बात करें सोनीपत की बात करें या फिर दिली एंसियार की बात करें ऐसे 20 ठीकारे हैं जिनको लेकर कई न कई ये चापे मारी जो है वो की जारी है कॉंग्रेस से सौनिपत से विधायक हैं सुरेंदर पवार उनके ठीकानों पर इडिकी जो कारवाई है वो जारी है इसके अलावा इदने लों के नेता हैं और कही न कही अभें सिंग चोटाला के सम्धी भी है पूर विधायक रहें दिलबाग सिंग उनके ठीकानों पर यम्नानगर में छापे मारी जो है वो जारी है और इसके साथ-साथ कही न कहीं है जो पूरा मामला है ये आवेद खाननन से जोड़ कर के देखा जा रहा है आवेद खाननन के मामले को लेकर ये पूरी जो है वो कारवाई की जारी है इसके अलावा अगर बात की जाए तो सुरिंदर पमार के जो नजदी की हैं करीबी है उनके घरों पर भी जो है एडी की कारवाई जो है वो जारी है और ऐसे में कई न कई करीब 20 ऐसे ठिकाने हैं पूरे हरियाना में जिन पर एडी की कारवाई ये जारी है और कहीं न कहीं तमाम कागजात को खंगाला जा रहा है खासकर आवेद करनंस जुड़े जितने भी दस्तावेज है उनको खंगाला जा रहा है इसके अलावा कोई और फंडिंग कहीं से इधर से उधर हो रखी है तो उसको खंगाला जा रहा है प्रोपर्टी कितनी है कहीं न कह में भी एक्षन यह जो है वो लिया गया है यम्रा नगर में भी एक्षन जारी है तो अभी तक क्या कुछ सामने निकल कर आया है इस रेड में और तब से यह जो चाप इमारी है यह जो रेड है वो जारी है पॉपर्टी को खंगाला जा रहा है अनेक जो जो जुड़े वे हैं तो इसे बी पूस्तास जारी है तो यह कहीं न कहीं काफी बड़ा एक मामला देखने को मिल रहा है जैसे कि अभी चुनाओ भी नजदीक है चुनाओ के नजदीक और विपक्स के नेता को एडी की रेड का बड़ी बात खुल कर सामने आ सकती है लेकिन अभी जल्दबाजी होगी कि इसमें क्या बात खुल कर आएं क्योंकि अभी उनके जो नजदीक है उनसे भी पूस्ताद जा करना की चुनाओ का चुछालने के बाद ही कुछे बात सामने आ सकती है लेकिन चुनाओ का तोर और नजदीक विपक्स के गड़ी टी हुझ जो, कि दिफक्स के नेका है और एडी के रिटा को जरूर कुछ इस तरह के संकेत मिले होंगे, कुछ सबूत मिले होंगे, जिनमें पॉंग्रिस के सविधायक की अवैत खनल से जुड़े होने की बाद सामने आ रही होगी, जिसके बाद ही इतना बड़ा एक्षिन जो है वो लिया ग क्योंकि इडी जो है वो छोटा विभाग नहीं है, काफी बड़ा विभाग है, जिस पर पूरे देश की नजरे रहती है, क्योंकि इडी जब भी जहां भी पहुंसती है, चापे मारती है, वहां पर कुछ न कुछ जरूर निकल कर आता है, आज पूरे हर्याना में 20 जगह से अधिक जो है वो छेट सापे मारी है, उच्टाच जारी है, उनके बाद ही कोई कुछ खुल कर सामने आ सकता है, इडी पर काफी बड़ा जो मामला है, सभी देश की नजरे जो है इडी पर विश्वास जताती है, क्योंकि इडी जो है जहां पर पहुंसती है, कुछ न कुछ हरीश का यहां पर रुक करना चाहूंगी, लाश्पत यमिना नगर से हरीश भी बने हुए है, हरीश आप जानकारी दीजिए और सुभा कितने बज़े से यह जो रेड है वो जारी है, उसके बारे में भी बताईए, अभी कितना समय हो चुका है? अभी कितने बात यहां पर जारी है, और वह अपर धिकाष खंगाले की तलाक्षी की जारी है, देखने मोनी बत ही है कि अवजाद कारोबार के खनन को लेकर पूरों विजाइब दिनवाद सिंग पर कही आरोब लगते रहे हैं, और समय समय के खनन विबाज और सियम फ्लाइ निकल कर रहते हैं, यह तो समया वाजने मोला समय ही तुदाए का जी. टूना हैं, आक्ष मेल면 één कुछ टूटे के खनने गिफा हैं, यह तो कि विआने मोग हैं, यह तूम यह तुटना, डा restभी ने रहती हैं, अाशने मोग परेए लिए झालत का 뽑ा हैं, यह कुछ विएशने मोगम स यह तूशने ऊंवाजनें, आ अरया हैं, गिए हैं परूजने